प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आपके लिए class ninth letter writing, English grammar में letter writing और एप्लीकेशन राइटिंग क्या होता है, किस प्रकार लिखा जाता है, ये टेन मार्क्स का क्वेश्चन आपके पेपर में आएगा और बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है ये कि आपको किस प्रकार पत्र लिखना है। पत्र लिखना अपने आप में एक कला है। एक उत्तम पत्र लिखने के लिए अभ्यास की ज़रूरत होती है। साफ साफ पत्र का जो फॉर्मेट होता है, स्टाइल होती है, इसमें भी अभ्यास की भी आवश्यकता होती है। पत्र चाहे जितना ही सही लिखा गया हो, परंतु यदि इनकी फॉर्म सही नहीं है, ठीक नहीं है, तो सब बेकार है। पत्र लिखते समय निम्नलिखित बातें ध्यान में रखनी चाहिए। सबसे पहले लिखाई स्पष्ट और साफ होनी चाहिए। नंबर टू है, पत्र की भाषा विनम्र और शुद्ध होनी चाहिए। नंबर थ्री है, पत्र ऐसा लिखना चाहिए जिसे आप किसी से बात कर रहे हो। नंबर फोर है, पत्र में आवश्यक बातें ही होनी चाहिए। और नंबर फाइव है, स्पेलिंग्स, पंचुएशंस, ग्रामर आदि का विशेष ध्यान रखना चाहिए। प्रिय विद्यार्थियों, इसके बाद काइंड्स ऑफ लेटर्स यानी पत्र के प्रकार, पत्र कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मुख्यतः पत्र तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला है पर्सनल और प्राइवेट लेटर्स, दूसरा है बिजनेस लेटर्स और तीसरा है ऑफिशियल लेटर्स। पर्सनल लेटर या प्राइवेट लेटर्स क्या होते हैं? ये व्यक्तिगत पत्र होते हैं जो भाई बहन, मित्र या सगे संबंधियों को लिखे जाते हैं। इसके अंतर्गत निमंत्रण पत्र भी आते हैं। नंबर टू बिजनेस लेटर है। बिजनेस लेटर्स में ये पत्र दुकानदार को, कंपनियों या समाचार पत्रों के पास लिखे जाते हैं। नंबर थ्री ऑफिशियल लेटर्स, ये पत्र अधिकारियों के पास लिखे जाते हैं। नौकरियों के लिए लिखी गई एप्लीकेशंस पत्रों में आती हैं। ये सब ऑफिशियल लेटर्स कहलाते हैं। इसके बाद आपकी जानकारी के लिए बता दूं, पार्ट्स ऑफ लेटर यानी पत्र के भाग। तो प्रत्येक पत्र में छह भाग होते हैं। नंबर पहला हेडिंग, नंबर दूसरा सॉल्यूशन, नंबर तीसरा body, number four subscriptions, number five signature and number six address.
आइए एक एग्जाम्पल के द्वारा लेटर्स को समझते हैं, जो इस प्रकार है। पेपर में आपके क्वेश्चन जो आएगा लेटर्स का, वो इस प्रकार आएगा। क्वेश्चन नंबर वन जैसे दिया है, write a letter to your younger brother advising him to work hard at his studies so that he may get a first class. अपने छोटे भाई को एक पत्र लिखिए और उसको यह सलाह दीजिए कि वह कठिन परिश्रम करे अपने अध्ययन के लिए, जिससे कि वह प्रथम श्रेणी में पास हो सके। तो यहाँ पर इसका आंसर लिखने के लिए सर्वप्रथम हम पत्र लिखने वाले का पता लिखते हैं। जैसे यहाँ लिखा गया है 210 सिविल लाइंस बरेली, वहाँ का पिन कोड चौबीस three double zero one. Dated दिए, जिस डेट को पत्र आप लिखेंगे उसी डेट को यहाँ पर आपको लिखना है। जैसे जून 22 सन 2022, जो भी डेट जिस दिन आप पत्र लिखेंगे उसी दिन की डेट यहाँ पर डाली जाएगी। इसके बाद यहाँ सॉल्यूशंस के रूप में छोटे भाई का नाम, तो डियर सनी। इसके बाद नेक्स्ट लाइन से आप लिखेंगे I hope this finds you in the best of your spirits. Yesterday I got a letter from Mahesh. यहाँ पर मैं ये आशा करता हूँ कि आप बहुत ही अच्छा कार्य कर रहे हैं। कल मुझे एक पत्र महेश के द्वारा प्राप्त हुआ। ही सेज that, उसने कहा, you are sure of your success, कि तुम अपनी सफलता के लिए सुनिश्चित हो, तुम सफलता निश्चित प्राप्त करोगे। I am very happy to know this, यह जानकर मैं बहुत अधिक प्रसन्न हुआ हूँ। But you should not be idle, लेकिन आपको आलसी नहीं होना चाहिए। As it is rightly said, और ये वास्तव में कहा गया है कि industry is rewarded and idleness punished, कि जो परिश्रमी होते हैं वो हमेशा पुरस्कृत किए जाते हैं और जो आलसी होते हैं वो हमेशा ही दंडित किए जाते हैं। Over confidence sometimes leads to failure, और अत्यधिक आत्मविश्वास कभी-कभी असफलता की ओर ले जाता है। I know, मैं जानता हूँ, that you are a bright and intelligent student, कि तुम एक बहुत अधिक बुद्धिमान विद्यार्थी हो। But you are not diligent, so I advise you to work hard.
लेकिन मैं यह जानता हूँ कि तुम बहुत अधिक परिश्रमी नहीं हो, इसलिए मैं तुम्हें कठिन परिश्रम करने की सलाह देता हूँ। As the examination are near, क्योंकि आपकी परीक्षाएँ पास में हैं। Revise your course again and again, अपने पाठ्यक्रम को बार बार दोहराएँ। Do hard work for the first division, और प्रथम श्रेणी के लिए कठिन परिश्रम करो। Nothing less than the first class will satisfied me, और प्रथम श्रेणी के अलावा मुझे कोई भी श्रेणी संतुष्ट नहीं कर सकती है। इसके बाद wishing your success and good luck, आपकी सफलता के लिए आपको बहुत अधिक शुभकामनाएँ और बधाइयाँ। योर्स लविंग, आपका प्रिय, और बड़े भाई का नाम जैसे मुकेश यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद प्रिय दोस्तों, अन्य इसी प्रकार के लेटर्स मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। आप इस लेटर को लिखिए, याद करिए और बोर्ड परीक्षा की सफलता के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण पत्र है। प्रिय विद्यार्थियों, अगर आपको चैनल पसंद आया हो, जानकारी पसंद हो, तो मेरी नेक्स्ट वीडियो अवश्य देखिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, दोस्तों को शेयर करिए। आपका दिन शुभ हो।